मध्य प्रदेश की पूर्व कैबिनेट मंत्री और तेज तर्रार भाजपा नेत्री कुसुम सिंह महदेले का ट्वीट इन दिनों चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल कुसुम महदेले ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट कर पन्ना सतना नेशनल हाईवे 39 में चल रहे सड़क चौड़ीकरण पर सवाल उठाए हैं और नेशनल हाईवे के निर्माण को घटिया निर्माण कार्य बताया है। इसके साथ ही ठेकेदार की जांच कर उसे ब्लैक लिस्टेड करने की बात भी कही है। जानकारी के मुताबिक पन्ना सतना नेशनल हाईवे 39 का चौड़ीकरण काम शुरू से ही विवादों में बना हुआ है। निर्माण एजेंसी के द्वारा कहीं चौड़ी तो कहीं सकरी सड़क बनाई गई है। इसके साथ ही पानी की निकासी में भी भारी अनियमितताएं बरती गई हैं, जिसको लेकर स्थानीय लोगों के द्वारा कई बार प्रदर्शन भी किए जा चुके हैं। बावजूद इसके ठेकेदार पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। हाल ही में पूर्व कैबिनेट मंत्री कुसुम सिंह महदेले ने ट्वीट कर लिखा कि पन्ना सतना रोड का 4 लाइन चौड़ीकरण नहीं किया गया। 4 लाइन हाईवे का काम घटिया निर्माण हो रहा है, जो जांच का विषय है। इसके साथ ही उन्होंने कट प्रथा पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि उन्हें कट प्रथा के बारे में ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, लेकिन जैसा सुना है कि किसी को 20 तो किसी को 30% देना पड़ता है, ये कानूनन अपराध है और इस प्रथा को बंद होना चाहिए। साथ ही जो घटिया कार्य करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए।
बताया गया कि ये मोहन निवास के पास जिन लोगों की ज़मीनें फंस रही थी उनने मुआवजा भी ले लिया है। इसके बावजूद जो ठेकेदार है उसको चौड़ा, यानी रोड को चौड़ा नहीं कर रहे हैं, फोर लाइन ही बना रहे हैं, रोड जस की तस है और घटिया स्तर की रोड बन रही है कि बिखर बिखर जा रही है। इसलिए मैंने ट्वीट किया था कि पन्ना के विकास का मामला है, पन्ना के लोगों की सुख सुविधाओं का मामला है, इसलिए रोड अच्छी बनना चाहिए। जब फोर लाइन बन, ट्रैफिक बढ़ रहा है क्योंकि हाईवे है इसलिए फोर लाइन बन रहा है। अब फोर लाइन अगर मजबूत नहीं बनेगा तो वो तो 3 दिन में उखड़ जाएगी और फिर एक्सीडेंट होएंगे,
तो बुआ जी, इसकी जांच भी होनी चाहिए।
जाम लगेंगे। इसकी जांच भी होना चाहिए, जो ठेकेदार बना रहा है उसे ब्लैक लिस्टेड करना चाहिए। एक मामला तो ये हो गया और दूसरा मामला है बड़े पुल का। बड़े पुल का भी चौड़ीकरण होना चाहिए फोर लाइन के हिसाब से, जो चौड़ीकरण नहीं हो रहा है और बल्कि बड़े पुल के अंदर पाइप और डाल दिए हैं, तो अब 2 पाइप डाले हैं तो वो अब पानी निकलने की जगह और सकरी हो गई। अब जगह सकरी होने से जब पानी का ज़्यादा बहाव बढ़ेगा तो शहर में भी पानी भर सकता है।
इसलिए बड़े पुल को भी 4 लाइन के मुताबिक तोड़ के बनाना चाहिए, चौड़ा करना चाहिए, पुल को बड़ा करना चाहिए। कट प्रथा के बारे में मुझे बहुत ज़्यादा तो मालूम नहीं है, लेकिन आप जैसा कह रहे हैं कि यदि इस प्रकार से कट प्रथा है कि 30% इसको जाएगा, 10% उसको जाएगा, इस प्रकार से अगर ये है तो ये बहुत सोचनीय बात है और बहुत ही गलत प्रथा है। बल्कि ये कहना चाहिए कि समाज के प्रति ये अपराध है और इस प्रकार के अपराध जो लोग करते हैं इन्हें सज़ा मिलना चाहिए। उदाहरण के लिए मैं आप बताती हूँ कि अभी मैं उत्तर प्रदेश में शमशान की छत गिर गई, 25-26 लोग मर गए। तो ये प्रथा जो कट प्रथा है इसे बंद होना चाहिए, गुणवत्तापूर्ण कार्य होना चाहिए। और जो इस प्रकार के घटिया काम करते हैं, घटिया निर्माण कार्य करते हैं, इनके विरुद्ध कार्रवाई होना चाहिए। और जो ठेकेदार करता है उसे भी सज़ा मिलना चाहिए और जो करवाते हैं उन्हें भी सज़ा मिलना चाहिए।
पन्ना से दीपक शर्मा, सागर टीवी न्यूज़।